Hello everyone, welcome to the official channel of Vector Educators. This is Neelam and today we are going to discuss the Hindu editorial. So let's get started. So the title is Learning to Let Go. Learning मतलब सीखना है, to let go मतलब जाने भी दो। होता है ना कभी लाइफ में कुछ हो जाता है तो हम कहते हैं हाँ जो हुआ सो हुआ, अब जाने भी दो। सो, इसी चीज़ को सीखने की यहाँ पर बात की जा रही है। किस पर बेस्ड है ये? On retro taxes. रेट्रो मतलब कहा जाता है जो ओल्ड या जो पुराने जो टैक्सेस है, जो बकाया टैक्सेस है, है ना, जो बाकी है टैक्सेस पे करने के, उनकी यहाँ पर बात की जा रही है। बोला जा रहा है इंडिया मस्ट इंश्योर, इंडिया ये इंश्योर करे, इंश्योर मतलब होता है सुनिश्चित करे पॉलिसी स्टेबिलिटी की, पॉलिसीज जो बनाई जा रही है इसमें स्टेबिलिटी लाए, इसे काफ़ी ट्रांसपेरेंट बनाया जाए। एंड नॉट रिलाई, रिलाई का मतलब यहाँ पर होता है डिपेंड, एंड हमेशा डिपेंड के साथ ऑन का यूज़ किया जाता है। सो डिपेंड ही मतलब होता है रिलाई, इसलिए रिलाई के साथ भी यहाँ पर ऑन का यूज़ किया जा रहा है। And not rely on retrospective laws. Retrospective मतलब क्या होता है? ओल्ड, या जैसे कि मैंने आपसे कहा आउटडेटेड, जिसकी डेट चली गई है, जो काफ़ी पुराने हैं या जो बकाया है कि जो अभी तक आपने पे नहीं किए हैं। सो रेट्रोस्पेक्टिव, अब यहाँ पर लॉस की बात की जा रही है, टैक्स की नहीं। सो ऐसे लॉस जो कैसे काफ़ी आउटडेटेड है, काफ़ी पुराने हैं। टू लेवाई टैक्सेस, लेवाई का मतलब होता है चार्ज करना, ओके, कि जो चार्ज किए गए हैं टैक्सेस। तो एक बार फिर से देख लेते हैं कि इंडिया ये सुनिश्चित करे कि पॉलिसी में स्टेबिलिटी हो एंड इंडिया ऐसे लॉस पर डिपेंड ना करे जो कि कैसे है, रेट्रोस्पेक्टिव है, काफ़ी पुराने एंड आउटडेटेड है। किस लिए? टैक्सेस को चार्ज करने में, टैक्सेस को लगाने में। सो, आप देखते हैं the permanent court of arbitration at the Hague, मतलब ये जो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है, आर्बिट्रेशन का मतलब क्या होता है? मध्यस्थता कह सकते हैं या मीडिएशन, मतलब कि जो अगर कोई डिस्प्यूट चल रहा है दो कंट्रीज या दो कंपनीज, दो ऑर्गेनाइजेशन के बीच में, सो, उनके बीच में जो मध्यस्थ बना रहता है ये मीडिएशन का काम करता है, किसी डिस्प्यूट को सॉल्व रिजॉल्व करने का बाद काम करते हैं, उन्हें आर्बिट्रेटर कहा जाता है या इस प्रोसेस को आर्बिट्रेशन कहते हैं। सो ये जो है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, कहाँ पर ये सिचुएटेड है? द हेग में, मतलब कि नीदरलैंड्स में। सो इस कोर्ट ने क्या किया है? ऑन वेनसडे डे है इसलिए यहाँ पर ऑन का यूज किया गया है। Wednesday ruled in, ruled in का मतलब होता है यहाँ पर डिसीजन लेना, डिसीजन मतलब कि एक निर्णय लिया है। इन फेवर ऑफ, फेवर में किसके फेवर में? Of energy firm Cairn PLC, मतलब कि ये एक एनर्जी फर्म कायरन पीएलसी के फेवर में, मतलब ये इस कंपनी के फेवर में। ओवर किसके ऊपर? ये जो कोर्ट जो केस चल रहा था किसके ऊपर? Over a retrospective. Retrospective as I told you this means outdated या काफी पुराना या जो बकाया जो बचा हुआ टैक्स है उस पर। Demand worth rupees twenty four thousand five hundred crore, ये जो two four five double zero crore की जो डिमांड है किसके द्वारा की जा रही थी? परस्यूट। परस्यूट का मतलब होता है डिमांड।
या हम कह सकते हैं चेज करना। चेज मतलब कि पीछा करना या कह सकते हैं हम फॉलो करना। सो, ये कौन चेज कर रहा था, कौन डिमांड कर रहा था? बाय इंडियाज टैक्समैन, इंडिया के tax and M E N man, man क्या है यहाँ पर, मैन का प्लूरल है, तो टैक्स मैन मतलब ऐसी अथॉरिटीज, ऐसे लोग जो टैक्स वसूलते हैं, तो इसे टैक्समैन मतलब आप समझ सकते हैं टैक्स अथॉरिटीज के द्वारा। सिंस कब से? 2014 से। सो यहाँ पर देखेंगे पॉइंट ऑफ टाइम है, कब से? 2014 से एग्जैक्टली पता चल रहा है, इसलिए हमने सिंस का यूज़ किया है। सो, जब हमें पॉइंट ऑफ टाइम पता चलता है तब हम सिंस का यूज़ करते हैं, एंड जब हमें पीरियड पता चलता है जैसे कि फॉर थ्री इयर्स या फॉर फोर इयर्स, इस तरीके का जब हमें पीरियड पता चलता है कि कितने समय के लिए, तब फॉर का यूज़ किया जाता है। ओके, तो यहाँ पर 2014 से कहा जा रहा है। एक बार फिर से देख लेते हैं कि जो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है कहाँ पर सिचुएटेड है, हेग नीदरलैंड्स में। वेनसडे को इसने क्या किया है, एक डिसीजन लिया है। इस एनर्जी फर्म कायरन पीएलसी के फेवर में ये डिसीजन आया है। एंड ये किस पर डिसीजन था, ये किस पर ये जो, अ, अ, विवाद या केस चल रहा था, रेट्रोस्पेक्टिव मतलब कि ये जो बकाया ओल्ड डेटेड टैक्स है इस पर। एंड इंडिया ने डिमांड की है 24500 करोड़ की, ठीक है, कब से ये 2014 से चले, चलते आ रहा है। इट हैज़ रूल्ड, उसने एक डिसीजन दिया है दैट द टैक्स लेवाई, ये जो टैक्स लेवाई किया गया है, चार्ज किया गया है पर्टेनिंग टू, देखिए पर्टेनिंग के साथ हमेशा टू का यूज किया जाता है जिसका मतलब होता है रिलेटेड टू। एंड ये जो टैक्स लेवाई, ये जो चार्ज किया गया है related to a corporate reorganisation exercise. Corporate मतलब क्या होता है, संगठित, रीऑर्गेनाइजेशन फिर से ऑर्गेनाइजेशन करना, एक्सरसाइज ये इससे रिलेटेड था, किससे रिलेटेड, कॉर्पोरेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्सरसाइज से रिलेटेड था, जो कि अंडरटेकन की गई थी कब, 2006-2007 में। एंड ये जो चीज़ें हैं ये फॉल्स फाउल ऑफ, अब यहाँ पर देखेंगे फॉल्स फाउल ऑफ, ये सारी ही चीज़ें को हाईलाइटेड होना था। ओके, फॉल्स फाउल ऑफ यहाँ पर ये एक ईडियम हम कह सकते हैं जिसका मतलब होता है, इसके दो तरीके के मीनिंग होते हैं, एक होता है टू ब्रेक रूल या लॉ, किसी रूल या, अ, लॉ को ब्रेक कर देना, या तो इसका दूसरा मीनिंग होता है टू गेट इन ट्रबल, कि किसी मुश्किल में, किसी परेशानी में पड़ जाना। एंड ये क्यों, specially because failing to do what is required, मतलब कि जो ज़रूरत है जिस चीज़ की, जो चीज़ करनी चाहिए वो चीज़ करने में अगर हम फेल हो जाते हैं एंड देन हम मुश्किल में पड़ जाते हैं, उसे हम कहते हैं फॉल्स फाउल ऑफ। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो कॉर्पोरेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्सरसाइज थी जो कि अंडरटेकन की गई थी 2006-2007 में, ये फॉल्स फाउल ऑफ ये क्या कर देती है, एक, अ, रूल को ब्रेक कर देती है, या खुद को ही ये, अ, यहाँ पर कहा जा रहा है, ये फर्स्ट वाला मीनिंग तो यहाँ नहीं इतना लगेगा, सेकंड वाला हो जाएगा कि टू गेट इन ट्रबल, ये खुद को ही क्या कर देती है, मुश्किल में डाल देती है।
The India UK bilateral investment pact. And ये किस चीज़ को ट्रबल में डा, जाल, डाल रहा है कि ये जो इंडिया और यूके यूनाइटेड किंगडम के बीच में ये जो बायलैटरल मतलब ये जो द्विपक्षीय क्या चल रहा है, इन्वेस्टमेंट पैक्ट चल रहा है। पैक्ट का मतलब क्या होता है, एग्रीमेंट। आप पैक्ट के लिए यूज कर सकते हैं, एग्रीमेंट का आप इसके लिए यूज कर सकते हैं, अकॉर्ड का। ओके, सो ये जो बायलैटरल द्विपक्षीय है, देखिए बाय बी आई बाई, इसके पहले भी हमने इसे डिस्कस किया। बाय का मतलब दो होता है एंड लैटरल का मतलब यहाँ पर होता है साइड्स। यहाँ पर क्या हमेशा ही होता है साइड्स। सो बाय मतलब दो और लैटरल मतलब साइड्स, तो दो साइड्स द्विपक्षीय। अगर यूनी होता तो यूनी का मतलब होता है एक, मतलब कि सिंगल होता है, तो सिंगल मतलब, अ, वन साइडेड होता। अगर यहाँ पर मल्टी होता तो मल्टी मतलब मैनी एंड लैटरल मतलब साइड, सो मल्टीलैटरल मतलब मैनी साइड्स। तो आप आई होप आप कभी भी इस वर्ड को आप नहीं भूलेंगे। सो ये जो इन्वेस्टमेंट पैक्ट थी, ये जो इन्वेस्टमेंट का एग्रीमेंट था इंडिया एंड यूके के बीच में, ये कैसा हो गया है, अब ट्रबल में, मुश्किल में आ गया है। सो एक बार इसे फिर से, अ, देख लेते हैं कि परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो कि हेग में स्थित है नीदरलैंड्स में, उसने एक फेवर दिया है वेनेसडे को। एंड ये जो फेवर आया है ये एनर्जी फर्म कायरन पीएलसी के पक्ष में आया है। किस पर? ये एक रेट्रोस्पेक्टिव, मतलब कि इंडिया कह रही थी कि इंडिया कह रही थी इस फर्म को, कायरन पीएलसी को, कि आपके ऊपर ये जो, अ, two four five double zero crore का ये जो टैक्स है ये बकाया है एंड आप इसे पे कर दीजिए। तो बोला जा रहा है कि, अ, ये जो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है इसने इसके पक्ष में ही यहाँ पर ये जो, अ, डिसीजन लिया है। एंड ये किससे रिलेटेड है? एक कॉर्पोरेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्सरसाइज से रिलेटेड जो कि अंडरटेकन की गई थी। कब की गई थी? 2006-2007 में। एंड इस वजह से ये जो इंडिया एंड यूके के बायलैटरल द्विपक्षीय इन्वेस्टमेंट का जो एग्रीमेंट है, जो कॉर्ड है, जो पैक्ट है, ये क्या हो गया है? मुश्किल में आ गया है। आगे देखते हैं, the timing could not have been worse. Timing could not have been मतलब नहीं हुआ होता था। वर्स, वर्स क्या है यहाँ पर? बैड होता है। बैड का कंपैरेटिव फॉर्म जो होता है ये वर्स होता है एंड सुपरलेटिव जो होता है ये वर्स्ट होता है। सो बोला जा रहा है कि ये जो टाइमिंग था, अब टाइमिंग यहाँ पर है वर्ब की आईएनजी फॉर्म, मतलब कि इसे हम यहाँ पर कहेंगे जेरंड। एंड ये काम कैसे कर रहा है? यहाँ पर नाउन की तरह काम कर रहा है ना, सब्जेक्ट की तरह, क्योंकि सब्जेक्ट की यहाँ पर द टाइमिंग की बात की जा रही है। सो यहाँ पर ये सब्जेक्ट है। The timing could not have been worse, ये वर्स नहीं हुआ होता था। कब? फॉर द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के लिए, मतलब ये और भी ज़्यादा, मतलब इससे ज़्यादा कोई और टाइम खराब हो ही नहीं सकता गवर्नमेंट के लिए, ऐसी बात यहाँ पर की जा रही है। एक्सपायरी ऑफ क्यों बोला जा रहा है ऐसा? क्योंकि एक्सपायर हो गई थी, एक्सपायरी मतलब कि डेट चली गई थी of a 3 month deadline. Deadline मतलब आपको पता ही होगा, एक सीमित जो टाइम दिया जाता है कि इसके अंदर आपको ये काम करना है। सो 3 मंथ की एक डेडलाइन दी गई थी।
And to the to contest a similar retrospective taxation case. And ये ऐसा ही एक सिमिलर आप केस जो है टैक्सेशन केस है ये कंटेक्स्ट कर सकते हैं, मतलब कि आप भी एक मुकदमा दर्ज कर सकते थे, इंडिया कर सकती थी, लेकिन ये थ्री मंथ की जो राश, टाइम जो मिला था ये कैसा हो गया था, डेडलाइन मतलब कि इसकी डेट निकल चुकी थी। और रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन केस की ये पुराना जो बकाया टैक्स है इससे, इसके टैक्सेशन से रिलेटेड केस आप दर्ज करा सकते थे, लेकिन ये जो हार गई किसके अगेंस्ट हार गई, वोडाफोन के अगेंस्ट दिस सितंबर। मतलब बोला जा रहा है कि इससे कोई, इससे ज़्यादा कोई ख़राब टाइम गवर्नमेंट के लिए हो ही नहीं सकता था, क्योंकि जो थ्री मंथ की डेडलाइन दी गई थी, थ्री मंथ का जो टाइम दिया गया था वो चला गया था। एंड इस टाइम में उन्हें करना क्या था, एक रेट्रोस्पेक्टिव मतलब कि जो बकाया टैक्स केस है ये उन्हें दायर करना था, दर्ज करना था वो वोडाफोन के अगेंस्ट, लेकिन क्योंकि ये टाइम, ये जो डेडलाइन थी ये जा चुकी थी, इस वजह से इंडिया जो है ये हार चुकी थी केस वोडाफोन के अगेंस्ट इस सितंबर में। बट अनलाइक, अनलाइक का मतलब क्या होता है, लाइक मतलब होता है समान, बिल्कुल सेम, एंड अनलाइक का मतलब क्या होगा, बिल्कुल इसका अपोजिट। तो अनलाइक बिल्कुल opposite the telecom case, telecom case के बिल्कुल अपोजिट, वेयर जहां पर government would only need to fork out around 80 crore if it were to concede defeat. This verdict includes a sharp, uh, कितना dollar 1.4 billion payable as damages to Carrian. अब देखिए यहाँ पर बहुत सही बात की जा रही है कि ये एक्सपायरी डेट थी, ये चली गई, ये हार गई वोडाफोन के अगेंस्ट जो इंडिया थी ये केस हार गई। फिर अब बोला जा रहा है कि बिल्कुल अपोजिट कैसे इस टेलीकॉम केस में, मतलब यहाँ पर तो इंडिया ने लूज किया ही किया, यहाँ पर भी उसने कुछ चीज़ हार गई है, मतलब कैसे कि अनलाइक मतलब बिल्कुल टेलीकॉम का जो केस था जहाँ पर government would only need to fork out, मतलब इंडिया जो गवर्नमेंट थी उसे वुड एंड वुड के बाद देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी वुड शुड कुड, एंड यहाँ पर हमने फर्स्ट स्लाइड में भी देखा था फर्स्ट ही हेडिंग में मस्ट आया था, मस्ट के साथ भी हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्योंकि ये सारे मॉडल वर्ब्स हैं। सो गवर्नमेंट को सिर्फ कितना वुड आ गया है, मतलब पॉसिबिलिटी, फ्यूचर पॉसिबिलिटी कि गवर्नमेंट को सिर्फ कितना देना पड़ा होता था। फोर्क आउट मतलब होता है कि अब अमाउंट पे करना, टू पे अमाउंट, लेकिन ये जो अमाउंट होगी टू पे एन अमाउंट, लेकिन ये जो अमाउंट पे करना है ये अनविलिंगली, मतलब बिना इच्छा के अगर आपको कोई राशि देनी पड़ रही है, इसे हम कहते हैं फोक आउट। सो अगर ये जो आ, केस था टेलीकॉम केस जिसमें गवर्नमेंट को सिर्फ और सिर्फ कितना पैसा देना था अनविलिंगली, मतलब इच्छा तो होती नहीं है देने की, सो फिर भी अनविलिंगली कैसे बिना इच्छा के देना पड़ता था, सिर्फ 80 करोड़ रुपए देने होते थे। लेकिन इफ वर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इमेजिनेशन की बात की जा रही है, इफ वर अगर ये कंसीड कर लेती, मतलब कि एक्सेप्ट कर लेती, एडमिट कर लेती, मतलब कि हार मान लेती अपनी डिफीट। सो अगर इंडिया हार मान लेती तो उसे सिर्फ 80 करोड़ रुपए देना पड़ता, लेकिन क्योंकि इंडिया ने हार तो मानी ही नहीं, इस वजह से क्या हुआ, ये जो वर्डिक्ट था, ये जो डिसीजन था, ये जो ओपिनियन था किसका, कोर्ट का, इंक्लूड्स, अब ये जब, जब कोर्ट ने डिसीजन लिया, includes a sharp dollar 1.4 billion payable as damage to Kiron. And Kiron को कितना देना पड़ा, कायरन पीएलसी को जब वर्डिक्ट आया, जब कोर्ट ने सुनवाई की, जो फैसला दिया, जो वर्डिक्ट दिया, इसके हिसाब से उसे अब डॉलर 1.4 बिलियन देना पड़ा। सो बात की जा रही है कि गवर्नमेंट खुद अगर हार मान लेती, डिफीट मान लेती इस कायरन पीएलसी के अगेंस्ट, तो उसे सिर्फ 80 करोड़ देना पड़ता, लेकिन गवर्नमेंट ने हार नहीं मानी, तो फिर जो फैसला आया वो कोर्ट से आया, कोर्ट में ही वहां पर जो भी था सारी चीजें डिस्प्यूट चल रहा था। सो कोर्ट के अकॉर्डिंग अब कितना देना पड़ा, 1.4 बिलियन पे करना पड़ा किसे, कायरन को। पेबल है मतलब कि देना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ से एक क्वेश्चन आपका बिल्कुल बन सकता है। देखिए कि इफ आया है एंड if के साथ वर आया है, ओके, इफ आया है एंड if के साथ वर आया है, एंड जब इफ आता है, इफ के साथ वर आता है, इफ के साथ वर आता है, तब आगे आपको वुड यूज करना पड़ता है, वुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ पर देखेंगे इफ इट वर, इफ के साथ वर आया, सो यहाँ देखो वुड आया है एंड वुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है, एंड यहाँ पर ये इफ वर मतलब इमेजिनेशन की बात की जा रही है, एंड यहाँ पर भी ये वुड आया मतलब की बात फ्यूचर की की जा रही थी। सो, अब बोला जा रहा है द डैमेजेस, अब ये जो डैमेजेस अराइज है, आए हुए हैं फ्रॉम क्या, टैक्स अथॉरिटीज के जो डिसीजन है। अब देखिए अथॉरिटी का प्लूरल फॉर्म क्या होता है, अथॉरिटीज, एंड जिस भी नाउन के एंड में एस प्लूरल लग जाता है या ई एस लग जाता है, तब यहाँ पर ये सिर्फ ऐसा अपोस्ट्रोफी लगाया जाता है, एस नहीं लगाया जाता। जैसे बॉय होता है, बॉय का प्लूरल क्या होगा, बॉयज होगा। सो बॉयज में एस आने की वजह से आप जब बोलेंगे ना बॉयज हॉस्टल या बॉयज कुछ भी बोल सकते हैं, सो यहाँ पर सिर्फ ये इन्वर्टेड कॉमा लगाया जाता है, ये एस जो लगता है अपोस्ट्रोफी एस यहाँ पर नहीं लगता। क्यों? क्योंकि इसके एंड में ऑलरेडी एस है। सो जिस भी नाउन के एंड में एस या ई एस होता है वहां पर सिर्फ इन्वर्टेड कॉमा लगाया जाता है, ये जो एक्स्ट्रा एस होता है ये हम नहीं लगाते हैं। So authorities decision, decision to take, to take by force मतलब कि बलपूर्वक, बिल्कुल फोर्सफुली मतलब ये, अम, अ, जो टैक्स है ये वसूल करना है। एंड सब्सिक्वेंटली, सब्सिक्वेंटली का मतलब होता है कि आफ्टरवर्ड्स, मतलब कि बाद में, ओके, बलपूर्वक टैक्स ये वसूलेंगे। एंड सब्सिक्वेंटली बाद में सेल, बेच देना, सेल कर देना। द कंपनीज शेयर, कंपनी के जो शेयर्स थे उन्हें क्या कर देगा, सेल कर देगा। And freeze dividend payment, dividend payment मतलब क्या होगा, फ्रीज मतलब ये दे, अ, यहाँ पर है रोक लगा देगा।
फ्रीज कर देगा मतलब कि मैं लिख देती हूँ रोक लगा देना, हिंदी में ही लिख देती हूँ रोक देना, रोक देता है, रोक देगा मतलब रोक देना। डिविडेंड पेमेंट, डिविडेंड मतलब जो भी इन्हें शेयर के जो पेमेंट्स करने हैं ये पेमेंट्स को रोक देगा। एज वेल एज, और इसके साथ क्या करेगा, as well as refunds, refunds मतलब जो इन्हें कुछ रिफंड देना है वो भी रोक देगा। टू रिकवर, रिकवर करने के लिए, चीज़ों को सुधारने के लिए क्या है, जो, जो डिस्प्यूटेड टैक्स ड्यूज है, कि जो टैक्स ड्यूज डिस्प्यूटेड, डिस्प्यूट मतलब जिसपे, अ, विवाद चल रहा है, विवादास्पद जो टैक्स ड्यूज है, जो टैक्स बकाया है, उसे ये, अ, अ, लेने के लिए क्या कर देगा कि बलपूर्वक पहले तो टैक्स वसूलेगा, उसके बाद इनके जितने भी कंपनी के शेयर है उस कंपनी के शेयर को सेल कर देगा, बेच देगा। फिर इन्हें जो डिविडेंड, जो शेयर पेमेंट देने हैं इन्हें रोक देगा, एज वेल एज ये जो रिफंड्स थे रिफंड्स भी यहाँ पर रोक देगा, फ्रीज कर देगा। क्यों? क्योंकि उसे रिकवर करना है कि जो विवाद चल रहा है कि इतना पैसा आपको, इतना बिलियन हमको देना है, ये नहीं दे पा रहा है, इसको वसूलने के लिए ये सारी चीजें करेगा। डिस्प्यूट मतलब विवादास्पद, जिस पर डिस्प्यूट, जिस पर लड़ाई चल रही है। Even as the arbitration process was underway. और ये जो आर्बिट्रेशन का प्रोसेस है, मतलब ये जो मीडिएशन का प्रोसेस है कि हाँ देंगे, कर रहे हैं, बात चल ही रही है, लेकिन फिर भी ये सारी चीजें करने के लिए ये तैयार था। ओके, इस तरीके से बात। अंडरवे मतलब क्या होता है, प्रोग्रेस में होना। दिस आउटकम, आउटकम का मतलब यहाँ पर होता है रिजल्ट, कि ये जो आउटकम थे, ये जो कॉन्सिक्वेंसेस थे, हैज रेपरकशंस, रेपरकशन मतलब भी होता है कॉन्सिक्वेंसेस, मतलब किसी चीज का रिजल्ट। एंड ये कॉन्सिक्वेंसेस कैसा, अनवेलकम्ड, अनवेलकम मतलब जो अनइंटेंडेड, अनइंटेंडेड है, जो हम मतलब कि कोई बुरा कॉन्सिक्वेंस, कोई किसी चीज़ का बुरा जो रिजल्ट है, बुरा जो प्रभाव है, उसे हम यहाँ पर कह सकते हैं रेपरकशन, अनइंटेंडेड है, या जिसे हम दुष्परिणाम हिंदी में कहेंगे, किसी भी चीज़ का बुरा परिणाम या दुष्परिणाम। सो ये जो आउटकम है, जो रिजल्ट है बुरे परिणाम का, has repercussions not in the list, not in the list. अब यहाँ पर इन द लिस्ट मतलब कहा जा रहा है कि इससे कम नहीं। फॉर एन आर्बिट्रेशन, ये जो मध्यस्थता है इसके लिए मध्यस्थता की जो प्ली है, प्ली जो रिक्वेस्ट फाइल की गई है over the same tax, same tax demand किसके द्वारा, कायरन पेरेंट फर्म। अब सेम इसी तरीके के टैक्स डिमांड कायरन की जो पेरेंट फर्म है वेदांता, ये कर रही है। उसका जो वर्डिक्ट है, ये वर्डिक्ट ये है इज अवेटेड। अब इसका जो वर्डिक्ट है, इसका जो फैसला है, डिसीजन है, ये अवेटेड है। अवेटेड मतलब क्या होता है, अवेट, या जिसे कहते, कह सकते हैं वेटेड फॉर, या जिसका हम वेट कर रहे हैं। सो बोला जा रहा है कि इसके जो आउटकम है, इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस है, ये काफ़ी अनवेलकम है, अनइंटेंडेड है। एंड इससे भी कम नहीं कि ये जो एक आर्बिट्रेशन फ्ली, इससे भी कम नहीं कि मतलब बोला जा रहा है कि ये तो कुछ नहीं है, और, और भी ज़्यादा क्या कि इसकी जो पेरेंट फर्म है कायरन ने तो किया ही था दावा, लेकिन इसकी पेरेंट फर्म वेदांता ने भी दावा कर दिया है। एंड इसका जो वर्डिक्ट है, इसकी जो सुनवाई है, ओपिनियन है, इसका वेट अभी किया जा रहा है। फिर बोला जा रहा है second, perhaps, perhaps the fiscal implications, implications मतलब हम कह सकते हैं किसी चीज़ का आउटकम या रिजल्ट, इसे हम कह सकते हैं आउटकम या हम कह सकते हैं किसी चीज़ का रिजल्ट। फिस्कल, फिस्कल का मतलब क्या होता है? टैक्स, या हम कह सकते हैं रेवेन्यू, या हिंदी में कहेंगे तो वित्तीय, हिंदी में भी लिख दूं वित्तीय, मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है, so I am trying to improve my Hindi, लेकिन आई होप आप सब सारे समझ जाते होंगे। सो, ये जो फिस्कल है, फिस्कल मतलब टैक्स या रेवेन्यू के जो आउटकम्स है, इम्प्लीकेशंस है of such a large pay out, इतना बड़ा पे आउट, पे आउट का मतलब जो इन्हें पे करना है, हिंदी में इसे कहते हैं भुगतान करना, इतना बड़ा जो भुगतान करना है इन्हें पे करना है किसे, कायरन को। व्हेन द एक्सचेकर, एक्सचेकर एक बहुत अच्छा वर्ड है जिसका मतलब अ, <clears throat> हिंदी में हम कहते हैं इसे राजकोष, या कह सकते हैं फंड्स ऑफ गवर्नमेंट, कि गवर्नमेंट के जो फंड्स है, गवर्नमेंट का जो पैसा है, हिंदी में इसे हम कह देंगे राजकोष, या इसे हम कह सकते हैं खजाना, कि ये जो गवर्नमेंट का खजाना है, एक्सचेकर है, फंड्स है गवर्नमेंट के, इज कैश, कैश मतलब कि पैसा, एंड स्ट्रैप्ड, स्ट्रैप मतलब होता है शॉर्ट ऑफ मनी, कि ये कैसा हो चुका है, शॉर्ट ऑफ मनी हो चुका है, मतलब कि पैसा पूरा यहाँ से खत्म हो चुका है, किसके, गवर्नमेंट के खजाने से। मे हैव गैल्वनाइज, गैल्वनाइज करना मतलब क्या होता है, किसी को उत्साहित कर देना, किसी को एक्साइट कर देना, किसी, अ, या एक्टिवेट कर देना किसी काम को करने के लिए। ये E X C I T E excite है, ओके, किसी एक्शन को लेने में उसे क्या कर देना, उत्साहित कर देना, एक्साइट कर देना। सो, इस वजह से क्या होगा, मे हैव गैल्वनाइज एंड ये जो, अ, मुकदमा दायर किया है किसने, जितना बड़ा जो भुगतान करना है, इस वजह से may have galvanise the government's mind, government के माइंड को इसने क्या किया, एक्साइट कर दिया, शॉक कर दिया, या कह सकते हैं इसे शॉक कहते हैं या एक्साइट करते, अ, कह सकते हैं। सो शॉक कर दिया, एक्साइट कर दिया गवर्नमेंट के माइंड को about challenging the Vodafone verdict, कि, अ, गवर्नमेंट ने सोचा कि चलो हम भी अब चैलेंज कर देते हैं किसे, वोडाफोन ने जो वर्डिक्ट किया था, जो हमें हमारे ऊपर जो, अ, मु-, मुकदमा लगाया था इस पर, आफ्टर मच डिथरिंग, डिथरिंग का मतलब होता है काफ़ी हेजिटेशन के बाद, काफ़ी, अ, काफ़ी सोचने समझने के बाद, या जिसे हेजिटेशन कहते हैं या जिसे कहते हैं फॉल्टरिंग। सो लड़खड़ाने के बाद काफ़ी गड़बड़ हुई चीज़ें, काफ़ी हेजिटेट हुए, काफ़ी सोचा समझा, उसके बाद यहाँ पर गवर्नमेंट ने भी आ, सोचा, अपना दिमाग चलाया कि चलो हम भी एक वोडाफोन के अगेंस्ट यहाँ पर क्या कर देते हैं, एक मुकदमा दायर कर देते हैं। ऑस्टेंसिबली, ऑस्टेंसिबली आपको काफ़ी प्लेस, मतलब काफ़ी पैसेजेस में, क्वेश्चंस में दिखाई देगा, जिसका मतलब होता है अपेरेंटली, या जिसे हम कह सकते हैं जाहिर तौर पर, या सीमिंगली भी होता है। सीमिंगली मतलब जैसा कि हमें दिखाई ये दे रहा है। सो, जाहिर तौर पर because it can not take कि वो टेक अ डिफरेंट स्टांस, एक ये डिफरेंट स्टांस या एक डिफरेंट व्यू या डिफरेंट स्टैंड नहीं ले सकती। स्टैंड मतलब हम कह सकते हैं व्यू या डिस्ट्री दृष्टिकोण कहते हैं हिंदी में, तो दृष्टिकोण ऑन किसमें, टू सिमिलर केसेस में, क्योंकि दो दो केसेस इस पर चल रहे थे, सो ये दूसरा कोई डिसीजन नहीं ले सकती थी। The centre has now file, अब सेंटर ने हैज आया, हैज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, अब इसने क्या कर दिया, फाइल, एक अपील फाइल कर दी है। कहाँ पर, एक याचिका, हिंदी में इसे हम कहते हैं याचिका दायर कर दी है, एक केस फाइल कर दिया in the Vodafone matter, Vodafone के मैटर में, कहाँ पर, इन सिंगापुर में। A similar appeal too can be expected on Kiren, and बोला है कि वोडाफोन पे तो कर दिया है, लेकिन सिमिलरली शायद ये कायरन पे भी कर सकती है, ऐसा भी एक्सपेक्टेड है कि इसी तरीके की याचिका कायरन पर भी की जा सकती है। सो, एक बार फिर से चेक कर देख लेते हैं, इसे रिवाइज कर लेते हैं कि ये जो आउटकम है, ये जो रिजल्ट है, इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस है ये काफ़ी अनवेलकम है, रिपरकशन है, मतलब रिपरकशंस मतलब होता है कॉन्सिक्वेंसेस जो कि काफ़ी अनइंटेंडेड है, मतलब कि ये जो दुष्परिणाम है, नॉट इन द लीस्ट अन, ये भी कम नहीं कि एन आर्बिट्रेशन प्ली फिर से फाइल कर दी गई, किसके द्वारा, कायरन पेरेंट फर्म, कि इतना कम नहीं था, कायरन ने तो किया ही था, उसकी पेरेंट फर्म वेदांता ने भी यहाँ पर क्या कर दिया है, केस, आ, आ, मतलब केस ये कर दिया है, कोर्ट में लगा दिया है, एंड जिसका वर्डिक्ट जो फैसला है अभी उसकी वेट किया, इंतजार किया जा रहा है। परहैप्स बोला जा रहा है, second perhaps the fiscal implication, मतलब ये जो वित्तीय परिणाम है, इम्प्लीकेशन मतलब रिजल्ट या आउटकम या कॉन्सिक्वेंस भी कह सकते हैं। सो ये जो वित्तीय परिणाम है, इतने बड़े पे आउट के, इतना बड़ा जो भुगतान हमें कायरन को करना है, एंड कब, जबकि ये जो एक्सचेकर है मतलब कि राजकोष या खजाना है गवर्नमेंट का, जो फंड्स है ये कैसे हो चुके हैं, कैश स्ट्रैप्ड, स्ट्रैप मतलब शॉर्ट ऑफ मनी, कम हो चुके हैं, बिल्कुल पैसा खत्म हो चुका है गवर्नमेंट का, एंड इस वजह से गवर्नमेंट एक्साइट हो गई, शॉक हो गई, एंड गवर्नमेंट के माइंड में एक एक चीज़ आई कि क्यों ना हम चैलेंज कर दें इस वोडाफोन को, वोडाफोन जो वर्डिक्ट है, जो फैसला वोडाफोन के पक्ष में आया है, उसे चैलेंज कर दिया गवर्नमेंट ने आफ्टर मच डिटरिंग, मतलब काफ़ी बहुत ज़्यादा हेजिटेशन, काफ़ी ज़्यादा सोचने के बाद, एंड ऑस्टेंसिबली मतलब कि अपेरेंटली, सीमिंगली।
यह जैसे कि हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, because it can not take a different task, क्योंकि वो एक डिफरेंट व्यू, एक डिफरेंट डिसीजन नहीं ले रही थी दो दो सिमिलर केसेस में, दो दो एक साथ केसेस क्योंकि हमारी गवर्नमेंट में चलाए जा रहे थे। अब सेंटर ने क्या कर दिया है, फाइल कर दिया है एक अपील, एक याचिका दायर कर दी है इन वोडाफोन के मैटर में, कहाँ पर, सिंगापुर में। एंड बोला जा रहा है कि इसी तरीके की याचिका ये कायरन पे भी चला सकती है, दायर कर सकती है। आगे देखते हैं, finance minister Nirmala Sitharaman, uh, Sitharaman, sorry, Sitharaman repeatedly has आया, हैज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, रिपीटेडली क्या किया है, एसर्ट किया है। एसर्ट मतलब क्या होता है, क्लेम करना, या हम कह सकते हैं दावा करना। सो रिपीटेडली इसने एसर्ट किया है, दावा किया है that India, India retains, India retain करती है। रिटेन करना मतलब क्या होता है, अ, किसी चीज को मेंटेन करती है। सोवेरन राइट, सोवेरन मतलब कह सकते हैं ऑटोनॉमस। ऑटोनॉमस मतलब क्या होता है, जो खुद से कर पाए। आपने सुना होगा ना, ये कॉलेज ऑटोनॉमस है। ऑटोनॉमस क्या होता है, सारी चीजें वो खुद ही कंडक्ट करता है। सो इसका खुद का एक राइट है, एक हक है कि जो टैक्सेस लेवाई कर सकते हैं, टैक्सेस को क्या कर सकती है, चार्ज कर सकती है। द आर्बिट्रेटर, आर्बिट्रेटर मतलब ये जो मध्यस्थ होते हैं, जो बीच के होते हैं, जो किसी भी लड़ाई झगड़े डिस्प्यूट को सॉल्व करते हैं, रिजॉल्व करते हैं, do not seem to be disputing that, and इस पर ये कोई डिस्प्यूट भी नहीं चला रहा है। मतलब ये जो बात कह रही है कि है, हमारा ये खुद का ऑटोनॉमस राइट है, खुद का एक राइट है कि हम चार्ज लगा सकते हैं, तो आर्बिट्रेटर इस, इस बात पर कुछ कह भी नहीं रहे। The fact is that this government has asserted, and ये जो दावा किया है फ्रॉम द आउटसेट। अब आउटसेट का मतलब होता है बिगिनिंग और एंड, मतलब, अ, किसी चीज की शुरुआत से या किसी चीज की एंड से। सॉरी, बिगिनिंग नहीं, एंड नहीं होगा, सॉरी एंड नहीं होता, स्टार्ट ही होगा, दो दो वर्ड कैसे हो जाएँगे, हाँ, बिगिनिंग या शुरुआत से। Okay, so I was actually little, little bit distracted, इस वजह से ये ऐसा हो गया। सो, यहाँ पर बोला जा रहा है कि असर्ट किया है फ्रॉम द आउटसेट, मतलब शुरुआत से ही, स्टार्टिंग से ही उसने, it is not in the favour of retrospective legislative changes की ये जो रेट्रोस्पेक्टिव मतलब कि क्या होता है, आउटडेटेड, लेजिस्लेटिव मतलब कि ये जो विधान संबंधित है चेंजेस है, इसके ये फेवर में नहीं थी शुरू से ही हमारी इंडिया की जो गवर्नमेंट थी। पीएम नरेंद्र मोदी हैड प्रॉमिस, हैड के साथ वर्ब की प्रॉमिस, इन्होंने प्रॉमिस किया था टू रिजॉल्व, रिजॉल्व करने के लिए कंसर्न्स की जो कंसर्न्स है, चिंताएँ है किस पर, रेट्रोस्पेक्टिव आउटडेटेड बकाया टैक्सेशन पे, जो इंट्रोड्यूस किया था ग्लोबल कॉन्स्टर्नेशन में। कॉन्स्टर्नेशन मतलब क्या होता है, ग्लोबल मतलब क्या हो जाएगा, वैश्विक, पूरे विश्व का। कॉन्स्टर्नेशन मतलब होता है एंग्जाइटी, एंड एंग्जाइटी मतलब क्या होता है, चिंता, या जिसे हम कंसर्न भी कह सकते हैं, या जिसे आप कह सकते हैं डिसमे, डिसमे मतलब क्या, निराश, हताश। सो ये जो निराशा थी, ये जो वैश्विक निराशा थी, ये जो वैश्विक चिंताएँ थी, किसमें 2012 में बाय फाइनेंस देन, उसके बाद फाइनेंस मिनिस्टर प्रणब मुखर्जी ने कब after losing a tax battle, tax की जो बैटल, जो बैटल का मतलब होता है फाइट चल रही थी वोडाफोन के साथ in supreme court, supreme court में, जबकि ये हार गए। अब यहाँ बोला क्या जा रहा है देखते हैं। नरेंद्र मोदी ने प्रॉमिस किया था कि ये जो कंसर्न है, चिंताएँ हैं, इन्हें हम रिजॉल्व कर देंगे। रिजॉल्व मतलब इन्हें सॉल्व कर देंगे, जो कि किस पर है, बकाया टैक्सेशन पर है, जो कि इंट्रोड्यूस किया गया था वैश्विक जब एंजाइटी, अ, निराशा आई थी 2012 में, ऐसा प्रॉमिस किया था कि हम इसे, अ, सॉल्व कर देंगे। बाय then इसके बाद फाइनेंस प्रणब मुखर्जी ने भी लूज कर दी थी एक टैक्स, एक जो फाइट चल रही थी वोडाफोन के साथ सुप्रीम कोर्ट में। अब बोला जा रहा है द कायरन ने ऑर्डर किया है, इवन रेफर्स टू, रेफर कर रहे हैं किसे, स्टेटमेंट बीजेपी लीडर्स की, बीजेपी लीडर के द्वारा ये जो स्टेटमेंट दिए गए थे इन्हें रेफर कर रहा है वो कि हाँ आपने ऐसी ऐसी चीज़ कही थी। Like the late arrange Arun Jaitley, uh, Arun Jaitley ji, late Arun Jaitley की बात यहाँ पर की जा रही है। टर्म, इन्हें टर्म किया था, बोला था the retrospective amendments, retrospective amendment, amendment मतलब क्या होता है, चेंजेस कह सकते हैं या इंप्रूवमेंट एज टैक्स टेररिज्म, कि इन्होंने क्या कहा था कि ये जो रेट्रोस्पेक्टिव, अ, ओल्ड जो टैक्सेशन है इस पर जो अमेंडमेंट है, जो चेंजेस किए जाएँगे, इसे बोला जा रहा है ये एक टैक्स टेररिज्म है, ये टैक्स का क्या है, एक आतंक है। वाइल इन अपोजिशन, जब वो कब, कब ये ऐसा कहा था, लेकिन जब वो अपोजिशन में थे। सो एक बार देख लेते हैं इस, अ, पैसेज को स्टार्टिंग से। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने रिपीटेडली दावा किया है कि इंडिया, अ, इंडिया, अ, रिटेन करती है, इंडिया को हक है एक सोवरेन राइट का, एक ऑटोनोमस राइट है उसके खुद का कि वो टैक्सेस चार्ज कर सकती है। एंड आर्बिट्रेटर जो है, जो मध्यस्थ है, जो मध्यस्थता का काम कर रहे हैं, बीच का मीडिएशन का काम कर रहे हैं, उन्होंने इस पर कोई डिस्प्यूट भी नहीं किया है कि हाँ ठीक है चलो आपका राइट है। द फैक्ट दैट कि गवर्नमेंट हैज असर्टेड, ये जो असर्शन है, ये जो दावा कर रही है, ये बिल्कुल शुरुआत से आउटसेट से ही कर रही है कि ये एक रेट्रोस्पेक्टिव लेजिस्लेटिव, मतलब कि जो आउटडेटेड लेजिस्लेटिव विधान संबंधी जो चेंजेस है इसके फेवर में बिल्कुल भी नहीं थी इंडिया। एंड यहाँ पर बोला जा रहा है इस बात को यहाँ पर और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए कुछ पॉइंट्स दिए जा रहे हैं कि पीएम नरेंद्र मोदी ने भी यहाँ पर प्रॉमिस किया था कि हम सारे जो कंसर्न है, चिंताएँ हैं, ये आउटडेटेड बकाया रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन पर है, इसे सॉल्व कर देंगे, जो कि इंट्रोड्यूस की गई थी किस, इंट्रोड्यूस टू, जो इंट्रोड्यूस की गई थी ग्लोबल मतलब विश्व वैश्विक कह सकते हैं कॉन्स्टर्नेशन चिंताओं पर 2012 में। एंड इसके बाद फाइनेंस मिनिस्टर प्रणब मुखर्जी ने, अ, जब, अ, मतलब कब, जब ये फाइनेंस मिनिस्टर, अ, प्रणब मुखर्जी लूज कर चुके थे एक बैटल, एक फाइट किसके साथ, वोडाफोन के साथ सुप्रीम कोर्ट में। अब बोला जा रहा है कि ये जो क-, कायरन ने ऑर्डर दिया है, ये रेफर कर रहा है, रेफर की कर रहा है स्टेटमेंट, मतलब कि इंडिया के लीडर्स के द्वारा ही कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, उन्हीं को कायरन रेफर कर रहा है कि हाँ आपने तो ऐसी चीज़ें कही थी जब आप इस पार्टी के अपोजिशन में थे। सो, बोला जा रहा है कि BJP leader like late Arun Jaitley ने कहा था कि ये जो रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट्स है, चेंजेस है, ये क्या है, एक टैक्स का आतंक है, ये टैक्स टेररिज्म है। कब बोला था, लेकिन वो जब अपोजिशन में थे, ठीक है, तब ऐसी बात उन्होंने की थी। अब बोला जा रहा है कि ये जो गिल्टी क्लॉजेस है, अब गिल्टी मतलब क्या होता है, आ, कह सकते हैं हम कि गिल्टी मतलब कि शर्मिंदा होना या आ, जो सही नहीं है, जो गलत है। एंड क्लॉजेस मतलब कि यहाँ कह सकते हैं रूल्स कह सकते हैं हम या लॉज कह सकते हैं आप। सो ये जो गिल्टी क्लॉजेस है, ऐसे क्लॉजेस जो अप्रोप्रिएट नहीं है, जो सही नहीं है, कुड हैव बीन स्कपर्ड, इन्हें हम स्कपर्ड कर, कर चुके थे या कर देते थे। स्कपर्ड मतलब होता है किसी चीज़ को रूइन कर देना, तबाह कर देना, या हम कह सकते हैं इसे असफल कर देना। सो ये जो ऐसे गिल्टी क्लॉजेस थे, लॉज थे, इसे हम रूइन मतलब कि असफल कर देते, कर, कर कुड हैव बीन मतलब कि कर दिए होते थे या कर पाते थे। Okay, in the first DNA budget, budget first DNA budget में ही हम ये कर पाते थे इटसेल्फ। बट बाब्स, बाब्स मतलब क्या होता है कि जो भी यहाँ पर क्रिटिसाइज, बाब मतलब होता है क्रिटिसाइज करना या क्रिटिसिज्म, क्रिटिसिज्म सी ये जो क्रिटिसिज्म है, ये जो आलोचनाएं हैं, या बाब मतलब होता है ऑफेंसिव रिमार्क, कि ये काफी जो ऑफेंसिव रिमार्क है about it being a suit boot सरकार, देन दैट कंपेल्ड, कंपेल्ड मतलब क्या होता है, फोर्स uh, करना, force the government to retract land acquisition reforms. Retract करना मतलब क्या होता है, विथड्रॉ कर लेना या किसी चीज को वापिस ले लेना। लैंड एक्विजिशन, लैंड एक्विजिशन मतलब क्या होता है, एक्विजिशन मतलब परचेज या खरीदना या ऑब्टेन करना किसी चीज को। रिफॉर्म मतलब changes may have dampened the enthusiasm. Enthusiasm dampen मतलब यहाँ पर होगा किसी चीज को क्या करना है, डिस्करेज करना, एनकरेज का अपोजिट डिस्करेज करना। द एंथुजियाज्म मतलब कि जो एनर्जी है फॉर इन्वेस्टर फ्रेंडली चेंजेस। तो देखते हैं इस पैसेज में बोला क्या जा रहा है। ये जो गिल्टी क्लॉजेस थे, मतलब ऐसे लॉज जो काफ़ी गिल्टी थे, जो सही नहीं थे, इन्हें हम स्कपर्ड मतलब कि खत्म, असफल कर, कर पाते थे किसमें, पहले एनडीए बजट में ही इटसेल्फ। बट ये जो बाब्स थी, ये जो ऑफेंसिव रिमार्क या जो क्रिटिसाइज, ये जो आलोचना की जाती थी गवर्नमेंट की कि ये एक सूट बूट सरकार है। सूट बूट सरकार का मतलब होता है ऐसी सरकार जो सूट, ऐसे लोगों को फे, फेवर करती है जो सूट बूट पहनते हैं, मतलब कि जो बड़े लोगों को, ऐसे लोग जिनकी रेपुटेशन ज़्यादा है, ऐसे लोगों को ये फेवर करती है। देन इसके बाद देन कंपेल्ड फोर्स किया द गवर्नमेंट टू रिट्रैक्ट, ये विथड्रॉ कर ले, पीछे ले ले अपना, ओके, क्या वापस लेना, लैंड एक्विजिशन के जो रिफॉर्म्स थे, इन रिफॉर्म्स को, इन चेंजेस को ये पीछे खींच ले। एंड मे हैव डैम्पन, इस वजह से क्या हुआ, डिस्करेज हो गए the enthusiasm for investor invest investor friendly changes, कि जो इन्वेस्टर चेंजली इन्वेस्टर फ्रेंडली चेंजेस होने वाले थे, इनका भी जो एंथुजियाज्म था ये डिस्करेज हो गया। सो, बोला जा रहा है कि ये जो गिल्टी क्लॉजेस थे, जो इल्ज़ाम यहाँ पर लगाए गए थे, ये इल्ज़ामों को ही ये ख़त्म कर आ, कर सकता था अपने एनडीए बजट में, लेकिन आ, लेकिन इन पर जो इल्ज़ाम लगाए गए थे कि एक सूट बूट सरकार है एंड जिसके वजह से गवर्नमेंट को अपने सारे लैंड एक्विजिशन के जो रिफॉर्म्स थे ये इन्हें रिट्रैक्ट करने पड़े, मतलब कि विड्रॉ करने पड़े, पीछे लेना पड़ा, वापस लेना पड़े, जिसके वजह से डिस्करेज हो गए कौन, इन्वेस्टर इन्वेस्टर फ्रेंडली जो चेंजेस थे ये चेंजेस डिस्करेज हो गए। ओके, मतलब इतनी अच्छी इन्वेस्टमेंट नहीं आ पा रही थी, इस वजह से ऐसी बात यहाँ पर की जा रही है। फिर लूजिंग द आर्बिट्रेशन, आर्बिट्रेशन मतलब ये जो जो भी केस चल रहा था in the most watched cases, ऐसे केसेस जो काफ़ी मतलब सुनने में आ रहे थे, जो काफ़ी लोग वेट कर रहे थे कि इसका क्या रिजल्ट आएगा, क्या कॉन्सिक्वेंस होगा। अंडर अ ट्रबलसम, ट्रबलसम मतलब ट्रबल एंड सम, ट्रबलसम मतलब प्रॉब्लमेटिक ऐसे लॉज दैट हैज हर्ट, जो जिसने हर्ट कर दिया है। हर्ट देखिए फर्स्ट फॉर्म भी हर्ट ही होती है, सेकंड फॉर्म भी हर्ट ही होती है एंड इसका थर्ड फॉर्म भी हर्ट ही होता है, बिल्कुल समान, जैसे कि put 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 cut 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 same ही होता है थर्ड फॉर्म, क्योंकि यहाँ पर हैज है, हैज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए, तो ऐसा लगेगा कि हर्ट के साथ हर्टेड, हर्टेड कोई वर्ड नहीं होता है, तीनों फॉर्म हर्ट की हर्ट ही होती है। सो, इसके वजह से क्या हुआ, इस ट्रबलसम प्रॉब्लमेटिक लॉ की वजह से जिसने हर्ट किया है इंडिया के इन्वेस्टमेंट क्रेडिबिलिटी को, क्रेडिबिलिटी मतलब क्या होता है, ट्रस्ट वर्दीनेस, कि जो ट्रस्ट वर्दीनेस थी इसे ये हर्ट कर दिया है, या एक्सेप्टेबिलिटी कह सकते हैं, इसे हर्ट कर दिया है। प्रोवाइडेड अ कैथार्टिक अपॉर्चुनिटी, कैसी अपॉर्चुनिटी जो कैथार्टिक हो, कैथार्टिक मतलब यहाँ पर होता है क्लिनजिंग, क्लिनजिंग मतलब कि पूरी क्लियर या जिसे हम कह सकते हैं बिल्कुल साफ, ओके, एक क्लिनजिंग, एक क्लियर, एक साफ opportunity to let go, and यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी थी कि जो भी हुआ उसे जाने भी दो। While resting the blame, and ये ब्लेम किस पर रेस्ट किया जा रहा था कि ये जो पूरा जितना भी चीज़ें हुई है इसका जो ब्लेम है कि ये जो आरोप लगाया जा रहा था कि ये जो मेस है, ये जो गड़बड़ चल रही है ये किसकी है, ये यूपीए सरकार की है। एंड पूरा का पूरा जो ब्लेम था ये यूपीए सरकार पर लगा दिया गया। In doubling down instead, doubling down मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को और ज़्यादा डबल मतलब कि तेज़ी से करना है ना, ज़्यादा एनर्जी से। तो देखिए इसको कर देते हैं इन्वर्टेड कॉमास में, डबल डाउन मतलब कि वर्क विथ more energy, कि और ज़्यादा एनर्जी से किसी काम को करना, डबल एनर्जी से, इसे हम कहते हैं doubling down instead. The government has scored a self score and खुद का एक सेल्फ स्कोर यहाँ पर स्कोर कर लिया है। अब इसकी जो एस्पिरेशंस है, इसकी जो इच्छाएँ हैं या इसके जो डिजायर्स है, एस्पायरेशन मतलब क्या होता है, डिजायर्स कह सकते हैं आप, या कह सकते हैं इसकी जो यर्निंग है, इसकी जो इच्छाएँ हैं, क्या इच्छा है, टू रोप इन। रोप मतलब रोप इन, देखिए एक फ्रेजल वर्ब है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल ये बहुत सारे पैसेजेस में देखने को मिल रहा है। रोप इन मतलब क्या होता है, टू परसुएड समवन, किसी को परसुएड करना या हम कह सकते हैं किसी को कन्विंस करना। किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व होने के लिए, कोई एक्शन लेने के लिए जब हम किसी को परसुएड करते हैं, किसी को कन्विंस करते हैं, किसी को मनाते हैं, उसे हम कहते हैं रोप इन। सो यहाँ पर बोला जा रहा है कि इंडिया के जो डिजायर्स है ये क्या कर रहा है, टू कन्विंस करने के लिए, किसमें, ग्लोबल इन्वेस्टमेंट में, जो वैश्विक इन्वेस्टमेंट है आप इन्वेस्ट, इनमें इन्वेस्ट कीजिए, ऐसा ये कन्विंस करने की, परसुएड करने की कोशिश कर रहा है। मस्ट, मस्ट के साथ तो वी वन आता है लेकिन बी आया है इसलिए वर्ब की थर्ड फॉर्म की, मस्ट बी की वजह से वर्ब की थर्ड फॉर्म है, बी यहाँ नहीं होता तब ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती। सो मस्ट बी मैच, इसे मैच किया जा सकता है बाय इंश्योरिंग, सुनिश्चित करके पॉइस, सॉरी, पॉलिसी स्टेबिलिटी, कि इसकी जो इच्छाएँ हैं कि अब ये लोगों को या, अ, कंपनीज को कन्विंस करे, परसुएट करे कि आप वैश्विक इन्वेस्टमेंट, ग्लोबल इन्वेस्टमेंट, अ, करें, अब इसे हम मैच कर सकते हैं। कैसे, ये बात जो गवर्नमेंट कह रही कि यस आप ग्लोबल इन्वेस्टमेंट में, अ, इन्वेस्ट करें, इसे मैच किया जा सकता है जब ये इंश्योर करेगी एक पॉलिसी स्टेबिलिटी एंड क्रिएट करेगी अ रोबस्ट, रोबस्ट मतलब यहाँ पर हो जाएगा स्ट्रॉन्ग रेगुलेटरी मतलब कि नियंत्रण या नियंत्रित फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क का मतलब होता है सिस्टम, ऐसा सिस्टम जो नियंत्रित होगा, जो रोबस्ट और स्ट्रॉन्ग होगा। सो ऐसा रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है ना, रेगुलेशन मतलब नियंत्रण, तो नियंत्रित फ्रेमवर्क, ऐसा सिस्टम जो काफी नियंत्रित हो और रोबस्ट हो मतलब कि काफी स्ट्रॉन्ग हो। सो इस तरीके से बात यहाँ पर की जा रही थी। आई होप आपको सारी चीजें समझ में आ चुकी है। एंड इस पैसेज में बहुत सारे वर्ड्स थे जिन मतलब जो काफी यहाँ पर हार्ड वर्ड्स हमें दिखाई दिए हैं, जो कि हमने सारे डिस्कस किए हैं। So guys this was all about this passage. So कुछ क्वेश्चंस है यहाँ पर, सो ये भी डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने आज जो क्वेश्चंस लिए हैं ये फ्रेज रिप्लेसमेंट के, के ही लिए है। एंड ये जो क्वेश्चंस है ये हमारा जो प्रीवियस लास्ट एडिटोरियल जो कि हमने डिस्कस किया था एक दिन पहले, एंड यहाँ पर हम जो कि एडिटोरियल ऑल्टरनेट डेज पर यहाँ पर डिस्कस करते हैं। सो हमने जो प्रीवियस लास्ट एडिटोरियल डिस्कस किया था वहां से मैं क्वेश्चंस बनाती हूँ ताकि वो सारी चीज़ आपकी यहाँ पर रिवाइज हो जाए। सो यहाँ पर देखिए ये हाईलाइटेड पोर्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पर। सो इस पोर्शन को आपको क्या करना है, इस पार्ट को, इस फ्रेज को आपको रिप्लेस करना है ये चार ऑप्शन से। एंड अगर ये highlighted part grammatically and contextually बिल्कुल सही है, अगर ये गलत है तो आप रिप्लेस करेंगे, अगर ये बिल्कुल सही है तो आपका जो आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, that is no correction required. So देखिए क्या ये सेंटेंस के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है।
सो चेक कर लेते हैं प्रोलॉन्ग्ड अंडर इन्वेस्टमेंट। देखिए यहाँ पर अंडर इन्वेस्टमेंट एक नाउन है और नाउन के पहले ऐसा वर्ड जो नाउन को क्वालिफाई करता है वो क्या होगा, एडजेक्टिव होगा। सो, देखने में तो बिल्कुल सही लग रहा है, prolong under investment, under investment noun है तो यहाँ एडजेक्टिव आएगा। एंड ये जो प्रोलॉन्ग वर्ड है ये तो वर्ब है, यहाँ पर ये क्या है, प्रोलॉन्ग वर्ब है, जिसका मतलब होता है किसी चीज को लेंथन कर देना, मतलब कि और ज्यादा उसे लंबा कर देना, लंबा खींचना, ओके, उसका समय बढ़ा देना। सो ये एक वर्ब है एंड नाउन के पहले कभी भी वर्ब नहीं आएगा। अब बात करें वर्ब को हमें बनाना है एडजेक्टिव, सो इस वर्ब का एडजेक्टिव फॉर्म यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्रोलॉन्ग्ड, मतलब वर्ब का जो पास्ट फॉर्म होता है ये एडजेक्टिव की तरह काम करता है, इसे हम यहाँ पर कहते हैं पास्ट पार्टिसिपल। ओके, सो यहाँ पर प्रोलॉन्ग्ड होगा ना कि प्रोलॉन्ग होगा, क्योंकि नाउन के पहले कभी वर्ब नहीं आता। एंड वर्ब की हम अगर वर्ब को एडजेक्टिव में चेंज करेंगे तो या तो वो पास्ट फॉर्म में होता है या तो आईएनजी फॉर्म में होगा। लेकिन यहाँ पर पास्ट की बात की जा रही कि ऐसा इन्वेस्ट, अंडर इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट मतलब निवेश करना, अंडर इन्वेस्टमेंट मतलब, अ, जो काफी कम, अ, है। सो ऐसा लंबे समय का ये जो अंडर इन्वेस्टमेंट है जो कि पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम में चले आ रहा है, इस वजह से क्या हुआ, दस, इस वजह से लेफ्ट मिलियंस सीकिंग हेल्प की मिलियंस लोगों को हेल्प लेनी पड़ रही है हाईली कमर्शियलाइज व्यापारिक प्राइवेट निजी सेक्टरों से। तो यहाँ पर ये तो गलत हो जाएगा। अब यहाँ देखते हैं, यहाँ भी प्रोलॉन्ग आ गया, ये भी गलत हो जाएगा। प्रोलॉन्ग्ड अंडर इन्वेस्टमेंट बिल्कुल सही है। कब, कहाँ पर, इन पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में, पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर ढांचा या सिस्टम में, दस लेफ्ट मिलियंस, मिलियंस। अब देखिए यहाँ पर मिलियंस आया है एंड एस लगाए क्योंकि इसके आगे कोई नंबर नहीं है, इसलिए एस लगेगा एंड नंबर आएगा तो ये एस हट जाता है या आर्टिकल अ आने से भी हट जाता है। तो यस, ये हमारा सही आंसर होगा। यहाँ देखेंगे प्रोलॉन्गिंग नहीं होगा, ऐसा इन्वेस्टमेंट जो लंबे समय स-, अ, लंबे समय से है, है ना, यहाँ पर तो हो जाएगा कि चलता आ रहा है, जब आईएनजी फॉर्म लग जाएगी तो कंटिन्यू वाला यहाँ पर सेंस आता है, तो ये तो एलिमिनेट हो जाएगा। प्रोलॉन्ग अंडर इन्वेस्ट नहीं होगा, इन्वेस्टमेंट होगा, नाउन होगा यहाँ पर, सो ये भी गलत हो जाता है। So the correct choice would be option number B. Next question देखते हैं।
Health profile 2019 data हमें क्या दिखा रहा है, शोज, यहाँ पर डेटा है, शोज है, यहाँ तो बिल्कुल सही है। That there was an estimated, was an estimated, अब क्या था, there was an estimated 0.55 government hospital थे, हॉस्पिटल बेड्स थे। तो यहाँ पर बात ये जो वॉज है ये वर्ब किसके लिए यूज किया है, बेड्स के लिए, लेकिन बेड तो यहाँ पर क्या है, प्लूरल है, इस वजह से ये वर्ब भी कैसी आएगी, प्लूरल होनी चाहिए, इट शुड बी वर्ब, है ना। अब जरूरी नहीं है कि सब्जेक्ट पहले आए देन वर्ब आए। अभी यहाँ पर आप इस केस में देख रहे हैं वर्ब पहले आया, इसका सब्जेक्ट बाद में आया, क्योंकि यहाँ पर देयर वर क्या, देयर वर क्या, ये बेड्स की बात की जा रही है ना, हॉस्पिटल बेड्स की, इसलिए ये वर्ब कैसा आएगा, प्लूरल आएगा। सो यहाँ पर ये तो एरर है, मतलब कि ये हमारा ऑप्शन, ये हमारा आंसर हो ही नहीं सकता। ई ऑप्शन यहाँ एलिमिनेट हो जाता है क्योंकि दिस, uh, सेंटेंस नीड्स करेक्शन। सो यहाँ पर देखेंगे डेटा शोज, अब यहाँ पर देखेंगे कि पास्ट में बात की जा रही है तो ये भी यहाँ पर गलत हो जाएगा। तो data showed that there was an estimated, was आया है, गलत हो जाएगा। Shows that there were the estimated, यहाँ पर भी शोड आया है, ये भी गलत हो जाएगा। शोड बिकॉज, बिकॉज की यहाँ जरूरत नहीं है। Showed that there were an estimated, yes, so the correct choice is option number D here, showed that there were an estimated government hospital beds. Next question. So यहाँ पर बात करेंगे द आंसर, ये जो आंसर है, आंसर टू क्रिएट। अब यहाँ पर देखेंगे आंसर के साथ हमेशा प्रीपोजिशन टू का यूज किया जाता है, मतलब ये कह सकते हैं कि ये टू इसके साथ है, इस तरीके से आपको याद रखना है तो अच्छे से याद रहता है। So the answer to, answer के साथ टू। अब जब भी प्रीपोजिशन आएगा इसके बाद वर्ब, अ, वर्ब नहीं आती। क्रिएट मतलब होता है क्रिएट करना, है ना, क्रिएट करना कुछ, एंड कुछ करना मतलब कि ये वर्ब है। एंड प्रीपोजिशन के बाद हमेशा नाउन आएगा, वर्ब तो डायरेक्टली कभी नहीं आएगी। अब इस वर्ब की नाउन फॉर्म कैसे बनाएंगे, तो नाउन फॉर्म यहाँ पर बन जाएगा creating. The answer to creating, जिसे हम क्या कहते हैं, जेरंड कहते हैं ना, नाउन की तरह काम करती है। वर्ब की आईएनजी फॉर्म जब नाउन की तरह काम करती है उसे हम जेरंड कहते हैं। सो यहाँ पर क्रिएटिंग होगा, मतलब इस वर्ब का आईएनजी फॉर्म या इस वर्ब का हमें क्या बनाना था, यहाँ पर नाउन फॉर्म बनाना था, जो कि क्या बन जाएगा यहाँ पर creating. So the answer to, क्योंकि यहाँ पर प्रीपोजिशन था एंड प्रीपोजिशन के साथ कभी भी वर्ब नहीं आता, हमेशा क्या आता है, हमेशा यहाँ पर नाउन आता है। एंड वर्ब का नाउन मतलब कि इसकी आईएनजी फॉर्म जिसे जेरंड कहते हैं, ओके, जो नाउन की तरह काम करता है। फिर ये the answer to creating an equitable समान फ्रेमवर्क Lie in a tax funded system. ये किसमें लाई करता है? एक टैक्स फंडेड सिस्टम में। सो, देखते हैं the answer to creating an equitable framework. अब यहाँ पर ये लाई भी गलत हो जाएगा, लाइज होगा, सिंगुलर फॉर्म होगा। So the answer to creating an equitable framework lie नहीं, ये नहीं होगा। द आंसर टू क्रिएट, यहाँ पर क्रिएट आ गया, ये भी गलत हो जाएगा। The answer to creating an equitable framework lies, yes, ये बिल्कुल सही है। The answer in creating in तो नहीं आएगा, आंसर के साथ क्या आता है? टू आता है हमेशा, सो ये एलिमिनेट हो जाएगा, ये भी eliminate. So the correct choice would be option number C. And यहाँ पर लाइज आएगा, क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है ये आंसर की बात की जा रही है ना, कि ये जो आंसर है ये लाई क्या करता है? आंसर करता है, है ना। तो ये वर्ब इस आंसर के लिए यूज किया जा रहा है, ये आंसर इसका सब्जेक्ट है, ये सिंगुलर, क्योंकि ये सिंगुलर है तो ये भी यहाँ पर सिंगुलर हो जाएगा, इसलिए क्या हो जाएगा ये लाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन, सो बात करें the situation was even worse, मतलब ये काफ़ी और ज़्यादा ख़राब थी। कहाँ पर? रूरल एरियाज में, रूरल मतलब ये विलेजेस, गांव से रिलेटेड है। वेयर जहाँ पर केयर फैसिलिटीज़, केयर फैसिलिटी मतलब मेडिकल फैसिलिटीज़ कैसी है, और भी ज़्यादा वीकर है, वीक है, यहाँ तक तो बिल्कुल सही है। And urban worker, urban worker, worker मतलब काम करने वाले, अर्बन का मतलब क्या होता है? देखिए एक होता है अर्बन, एंड अर्बन का मतलब होता है सिटी या शहरी कह सकते हैं, एंड एक होता है urban, U R B A N. यहाँ तक तो ये इतना सही होता है, लेकिन जब ये ई लग जाता है इसके एंड में तो ये अर्बन होता है, ये एक एडजेक्टिव की तरह काम करता है जिसका मतलब होता है कल्चर्ड, या जिसे हम कह सकते हैं वेल मैनर्ड, या जिसे हम कह सकते हैं एलिगेंट, या आप कह सकते हैं जिसे सोफिस्टिकेटेड, पढ़ा लिखा, सोफिस्टिकेटेड, वेल मैनर्ड, इसे हम कहते हैं अर्बन। ओके, या पोलाइट भी कह सकते हैं आप, एक वर्ड पोलाइट, सॉरी पोलाइट या जेंटल। सो ये सारे वर्ड्स इस अर्बन के लिए आते हैं। तो अर्बन मतलब सिटी, शहरी होता है, एंड अर्बन मतलब कल्चर्ड, एलिगेंट, सोफिस्टिकेटेड, पोलाइट होता है। सो यहाँ पर देखेंगे ये जो अर्बन वर्कर्स थे, अर्बन नहीं होगा। अब बोला जा रहा है कि गांव में ज़्यादा प्रॉब्लम था एंड ऐसे जो वर्कर जो कहाँ काम कर रहे थे, जो शहर में काम कर रहे थे, है ना, अर्बन तो नहीं होगा कि जो अर्बन मतलब कि शहर में काम कर रहे थे, ये फ्ली फ्लेड, फ्ली का ये पास्ट टेंस है, है ना, सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म दोनों फ्लेड। फ्लेड मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है रन अवे, एंड याद रखना है फ्लेड के साथ कभी भी अवे नहीं आता। सो ये चले गए, भाग गए, कहाँ पर, अपने गाँव में चले गए, क्योंकि इन्हें डर था। अफ्रेड के साथ हमेशा ऑफ आता है, ये भी ध्यान में रखेंगे कि जो कॉस्ट थी फॉलिंग सिक इन सिटीज़ की, अगर सिटीज़ में बीमार पड़ गए तो सिटीज़ में तो बहुत ज़्यादा खर्चा लगेगा, इस वजह से। सो, यहाँ पर अर्बन बेन नहीं अर्बन आएगा। आई होप आपको समझ में आ गया अर्बन क्या होता है, अर्बन क्या होता है, एंड आप कभी भी इसे नहीं भूलेंगे। सो वेयर केयर फैसिलिटीज कैसी होगी, वेयर केयर फैसिलिटीज आर वीकर, ये तो सही है। एंड अर्बन वर्कर्स, अर्बन के जो वर्कर्स थे, फ्ली नहीं होगा, फ्लेड होगा, पास्ट की बात की जा रही है, सो ये तो एरर हो जाएगा। Where care facilities is weaker, is weaker नहीं, फैसिलिटीज बोला जा रहा है तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। Where care facilities are weaker and urban workers fled away, fled के साथ अवे नहीं आता है क्योंकि अभी मैंने आपसे कहा फ्लेड का मतलब ही होता है रन अवे, सो अवे कभी यूज नहीं होगा। सो यहाँ पर देखिए एक रूल आपको पता चल गया, ये भी नहीं होगा। वेयर केयर फैसिलिटीज वीकर है and urban workers fled, fled चले गए टू कहाँ, उनके गाँव में। So yes this is the correct choice and ये भी यहाँ एलिमिनेट हो जाता है। So guys this was all about today's session. Thank you very much. My name is Neelam. Do like, share and subscribe my videos. Thank you very much. And आप जितना इसे शेयर करेंगे, जितना आप इसे लाइक करेंगे, मुझे उतना एनकरेजमेंट मिलेगा, उतना मैं अपनी चीज़ों को यहाँ पर और ज़्यादा इम्प्रूव कर पाऊंगी एंड और ज़्यादा नई चीज़ें आपके लिए यहाँ पर ला, ला पाऊंगी। So thank you very much.